आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे predecessor and successor. Predecessor का मतलब होता है माइनस वन, मीन्स जो भी नंबर हमें दिए जाते हैं अगर उसका हमें predecessor निकालना है तो हमें उस नंबर में से माइनस वन करना है। सो, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है ट्वेंटी। ट्वेंटी का predecessor क्या होगा? सो, ट्वेंटी में से हमें वन सब्ट्रैक्ट करना है और हमें इसका predecessor मिलेगा। सो, ट्वेंटी में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें नाइनटीन मिलेगा। So nineteen is the predecessor of twenty. ऐसे ही हम सेकंड क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव। फिफ्टी फाइव का predecessor निकालना है तो हम इसमें से माइनस वन करेंगे। फिफ्टी फाइव में से माइनस वन करने पर हमें फिफ्टी फोर मिलता है। That means fifty four is the predecessor of fifty five. Next question है थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन। सो इसका predecessor निकालना है, इसका मतलब हमें थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन में से वन सब्ट्रैक्ट करना है। सो वन सब्ट्रैक्ट करेंगे, सेवन में से वन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, सिक्स बचेगा, सिक्स एंड थ्री। इसका मतलब three hundred sixty six is the predecessor of three hundred sixty seven. अब आप ध्यान से देखेंगे इन प्रेडेसेसर्स को। ट्वेंटी का predecessor नाइनटीन, फिफ्टी फाइव का predecessor फिफ्टी फोर, थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन का predecessor थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स। ये सभी नंबर बिफोर नंबर्स हैं। थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन के जस्ट पहले थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स आता है, फिफ्टी फाइव के जस्ट पहले फिफ्टी फोर आता है, ट्वेंटी के जस्ट पहले नाइनटीन आता है। तो ये सभी नंबर क्या हैं? बिफोर नंबर्स हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो प्रेडेसेसर्स होते हैं वो बिफोर नंबर्स होते हैं। ये आपने यूकेजी और फर्स्ट क्लास में पहले ही सीख लिया है, बस बड़ी क्लास में इसका नाम बदल गया है, बिफोर से ये predecessor बन गया है। ओके, अब छोटे नंबर्स को इमेजिन करना आसान है, इजीली हम बिफोर नंबर बता सकते हैं, लेकिन जब बड़े नंबर्स हमारे पास आते हैं तो बच्चों के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है predecessor लिखना या फिर बिफोर नंबर लिखना। सो इसके लिए आसान सी ट्रिक मैं आपको बताती हूँ कि जब आपके पास बड़े नंबर्स आते हैं, ज़्यादा डिजिट्स आती हैं, तो आप predecessor इजीली कैसे निकाल सकते हैं। जैसे क्वेश्चन फोर है फोर हंड्रेड एट्टी टू, इसका हमें predecessor निकालना है। ओके, सो predecessor निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सिर्फ फर्स्ट डिजिट को देखेंगे, फर्स्ट डिजिट का ही हम predecessor लिखेंगे और बाकी जितनी डिजिट है उनको एज इट इज लिख देंगे। जैसे यहाँ पर फोर एंड एट है तो फोर और एट को मैं ऐसे ही लिखूंगी और predecessor निकालूंगी सिर्फ टू का। टू का predecessor मीन्स टू का बिफोर नंबर, तो टू के बिफोर क्या आता है, वन आता है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगी वन। इस तरह से four hundred eighty one is the predecessor of four hundred eighty two. Same trick हम यहाँ पर भी यूज करेंगे। आप देखेंगे ये नंबर है सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री।
इनका predecessor आप माइनस वन करके भी निकाल सकते हैं, लेकिन प्रोसेस थोड़ा लेंदी हो जाएगा। लेकिन इजीली आप कैसे निकालेंगे, आपको सिर्फ फर्स्ट डिजिट देखनी है, यानी कि वंस प्लेस आपको देखना है और इस वंस प्लेस का ही predecessor मींस बिफोर नंबर आपको लिखना है। ओके, सो थ्री के बिफोर क्या आता है, थ्री के बिफोर आता है टू और बाकी डिजिट को एज इट इज हम लिख देंगे seven six nine, seven six nine. So इस तरह से seven thousand six hundred ninety two is the predecessor of seven thousand six hundred ninety three. तो आपने देखा कि बड़े नंबर्स अगर आपके पास आ जाएं तो उनका predecessor निकालना कितना आसान है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। और इन लार्ज नंबर्स को अगर आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं तो predecessor आप इस तरह इजीली निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है successor. अब हम इन्हीं नंबर्स का successor निकालेंगे। ओके, सो successor का मतलब होता है प्लस वन, मीन्स अगर हमें किसी भी नंबर का successor निकालना है तो हमें उस नंबर में प्लस वन करना होगा। ओके, सो ट्वेंटी में प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा, twenty plus one is equal to twenty one. So successor is twenty one. इसी तरह से फिफ्टी फाइव में प्लस वन करेंगे तो हमें मिलेगा fifty six. So fifty six is the successor of fifty five. Twenty one twenty के आफ्टर आता है, यानी कि उसके बाद में आता है। फिफ्टी सिक्स फिफ्टी फाइव के आफ्टर, यानी कि उसके बाद आता है। इसका मतलब ये हुआ कि successor आफ्टर नंबर्स होते हैं। तो जब भी आपको किसी नंबर का successor निकालने के लिए कहा जाता है तो आपने उसका आफ्टर नंबर निकालना है, जो कि आपने यूकेजी और फर्स्ट क्लास में ऑलरेडी सीख लिया है। ओके, तो चलिए अब ये जो नंबर्स हैं थोड़ा बड़े हैं तो इनका successor हम इजीली कैसे निकालें। जैसे हमने predecessor के लिए ट्रिक लगाई, क्या ऐसे ही ट्रिक हम successor के लिए भी लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं। यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, सिर्फ फर्स्ट डिजिट को देखेंगे और फर्स्ट डिजिट का ही हम successor यानी कि आफ्टर नंबर निकालेंगे। ओके, सो सेवन के आफ्टर कौन सा नंबर आता है? सेवन के आफ्टर आता है एट, और सेवन से पहले आने वाली सारी डिजिट को हम एज इट इज लिखेंगे, थ्री एंड सिक्स ऐसे ही हम नोट कर लेंगे तो ये बन जाएगा three hundred sixty eight. Three hundred sixty eight is the successor of three hundred sixty seven. Okay, same यहां पर भी करेंगे हम। लास्ट डिजिट है टू, यानी कि वंस प्लेस पे टू है, टू का successor यानी कि आफ्टर नंबर होता है थ्री और बाकी डिजिट एज इट इज आ जाएंगी four eight, four eight. That means four hundred eighty three is the successor of four hundred eighty two.
नेक्स्ट है आपका 7693। यहाँ पर भी हम सिर्फ 3 का successor यानी कि आफ्टर नंबर लिखेंगे और 3 के आफ्टर आता है 4 और बाकी डिजिट 7 6 9, हम इनको ऐसे ही नोट करेंगे 7 6 9। सो इस तरह से 7694 is the successor of 7693। So friends, predecessor और successor निकालना तो आपने सीख लिया, लेकिन कुछ नंबर ऐसे होते हैं जिनका predecessor या successor बच्चे अक्सर गलत लिखते हैं। वो कौन से नंबर होते हैं और उनकी वो मिस्टेक कैसे दूर की जा सकती है, आप कैसे याद रखेंगे कि इनका predecessor या successor कैसे निकाला जाता है, चलिए सीखते हैं। फ्रेंड्स, ये कुछ ऐसे नंबर हैं जिनका successor यानी कि आफ्टर नंबर तो इजीली निकाल सकते हैं इसमें प्लस वन करके। जैसे 200 है, 200 में प्लस वन करेंगे तो 201 आ जाएगा, या फिर आफ्टर नंबर आपको पता है 200 के आफ्टर 201 होगा। लेकिन इन नंबर्स का predecessor बच्चे अक्सर गलत लिखते हैं। ओके, सो इनका predecessor निकालने के लिए आसान सी ट्रिक ये है, आपने ध्यान ये देना है कि ऐसे नंबर जिनमें जीरोस होते हैं उनके predecessor निकालने के लिए क्या करना है, जीरोस को आपने 9 में कन्वर्ट कर देना है। जितने जीरो होंगे वो 9 बन जाएंगे। और क्योंकि predecessor लिखना है हमने तो सिर्फ हम 2 का predecessor लिखेंगे। 2 का predecessor मीन्स 2 का बिफोर नंबर लिखना है और 2 के बिफोर आता है 1। सो इस तरह से 200 का predecessor हो गया 199। सेम ट्रिक हम यहाँ पर भी यूज करेंगे। दो जीरो हैं तो ये दो जीरोस की जगह हम लिखेंगे 9 9 और यहाँ पर 46 है। ओके, सो हमें predecessor लिखना है 46 का। वैसे तो छोटा नंबर है 46 का predecessor यानी कि बिफोर नंबर 45 होता है, लेकिन अगर बहुत बड़ा नंबर है तो आपने सिर्फ जस्ट जीरो से पहले आने वाले डिजिट का ही predecessor यानी कि बिफोर नंबर लिखना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, 6 का predecessor लिखेंगे। 6 का predecessor यानी कि बिफोर नंबर होता है 5 और इस डिजिट को हम एज इट इज नोट करेंगे। सो इस तरह से 4600 का predecessor बन गया आपका 4599। सो ये नंबर इमेजिन करना बड़ों के लिए तो आसान है, लेकिन छोटे बच्चों के लिए बहुत मुश्किल होता है। सो आपको ऐसे क्वेश्चन जिनमें लास्ट में जीरो जीरो हैं उनके predecessor निकालने के लिए इनकी थोड़ा प्रैक्टिस करनी है, आपको याद रखना है कि इसको करना कैसे है। सेम यहाँ पर भी करेंगे। यहाँ पर 3 जीरो हैं तो हम 3 बार 9 लिखेंगे और predecessor निकालेंगे 0 के जस्ट बिफोर आने वाली डिजिट का। यहाँ पर है 9 तो 9 के बिफोर नंबर होता है 8 और ये 7 को हम एज इट इज लिख देंगे। सो इस तरह से 79,000 का predecessor हो गया 78,999। है ना, छोटे बच्चों के लिए इसे इमेजिन करना थोड़ा मुश्किल, लेकिन अगर आप ये ट्रिक यूज करते हैं तो इजीली लार्ज नंबर्स का predecessor भी आप निकाल लेंगे। चलिए आप सीखते हैं कि वो कौन से नंबर्स होते हैं जिनका successor निकालना थोड़ा मुश्किल होता है और कैसे उन्हें निकालते हैं।
सो फ्रेंड्स, ऐसे नंबर जिनके एंड में नाइन नाइन आते हैं, ऐसे नंबर्स का successor बच्चों के लिए थोड़ा मुश्किल होता है निकालना। वो नहीं इमेजिन कर पाते हैं कि इसके आफ्टर कौन सा नंबर आएगा। हमने देखना है इसके पास कितने नाइन हैं। ओके, तो जितने नाइन होंगे उतने हमें जीरोस लिखने हैं। यहाँ पर दो नाइन है तो हमने दो जीरो लिखे। ओके, अब इससे पहले क्या आता है? फोर, तो फोर का successor लिखेंगे। ओके, सिर्फ फोर का successor लिखेंगे तो फोर का successor यानी कि आफ्टर नंबर है फाइव, तो इसका मतलब फाइव हंड्रेड हो गया successor ऑफ फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन। ऐसे ही यहाँ पर भी करेंगे, इसके पास तीन नाइन है तो हम तीन जीरो लिख लेंगे। हम लिख रहे हैं successor. ओके, ध्यान देना है आपने, हम successor लिख रहे हैं, predecessor नहीं। यहाँ पर तीन बार नाइन लिखा था तो हमने तीन जीरोस लिखे, मीन्स नाइन जितने भी हों उन्हें जीरोस में कन्वर्ट कर देना है और successor निकालना है उसके जस्ट बिफोर आने वाले डिजिट का। जैसे यहाँ पर एट है तो एट का successor हो जाएगा नाइन, तो इस तरह से ये बन गया nine thousand. Nine thousand is the successor of eight thousand nine hundred ninety nine. Same यहाँ पर भी करेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पर नाइन कितने हैं, थ्री है, तो थ्री टाइम्स नाइन है, तो हम इन नाइन्स को जीरोज में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि तीन जीरो लिखेंगे। और नाइन के जस्ट पहले एट है तो एट का successor हो जाएगा नाइन, और इस फाइव डिजिट को हम एज इट इज लिखेंगे, इसे चेंज नहीं करेंगे। ऐसे नहीं कि आप इसका भी successor निकालेंगे। नाइन के जस्ट पहले जो डिजिट आती है सिर्फ उसी का successor आपने लिखना है। ओके, और उससे पहले आने वाली डिजिट्स को एज इट इज लिख देना है। जैसे यहाँ पर फाइव था तो हमने फाइव को फाइव ही लिखा। सो इस तरह से fifty eight thousand nine hundred ninety nine का successor हो गया फिफ्टी नाइन थाउजेंड।